तो दोस्तो 15 फरवरी 2019 के तहट हम आपको अपने इस वीडियो में 5 बड़ी खुशखबरी बताने जा रहे हैं तो सारी खबरों को ध्यान से सुन लीजिए क्योंकि इन खुशखबरी से और इन खबरों से सीधे आपको फाइदा मिलेगा साथी में आपके लिए एक छोटाता सर्वे अगर आप इसमें हिस्सा लेंगे तो इससे आपका माइंड भी तेज होगा आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके बताना है कि भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जहाँ पर सबसे जादा अनाज पैदा होता है फटाफट से अपना जवाब इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिखडा लिए बात करें पहले खुशखबरी की तो जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर यह खुशखबरी नियोंतम मजदूरी हो सकती है 11.1% की बढ़ोतरी बढ़ जाएगी आपकी सेलरी जी हाँ दोस्तो आम आदमी के लिए एक और खुशखबरी आई है आपको बता दें जो भी मजदूर लोग है उनकी सेलरी में 11.1% की बढ़ोतरी की जाएगी यानि इस समय किसी को अगर 10.000 रुपे सेलरी मिलती है तो उसकी सेलरी आने वाले दिनों में 11.100 रुपे हो जाएगी लेकिन आपको बता दें फिलहाल ये योजना दिल्ली के लिए बनाए गई है लेकिन हो सकता है कि आने वाले वक्त में इसे देश के अन्नी राज्यों में भी लागू किया जाए दोस्तों बात करें दूसरी खुश खबरी की तो जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर कि आ गया अच्छे दिन बिजली कटोती हुई तो कमपनियों पर लगेगा जुर्माना बताना होगा कटोती का कारण जी हाँ दोस्तों अगर आपके इ आपदा आती है यानि के बारिश बिजली तूफान वगेरा तो इसके बारे में भी कमपनियों को पूरी अपने रणनीती बतानी होगी कि हम किस तरीके से बिजली काटेंगे दोस्तों अगली खुश खबरी बताने से पहले आप से छोटी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें शेयर कर दें क्योंकि आपका लाइक शेयर करना ही हमारे मेहनत का फ़ल होता है दोस्तों बात करें तीसरे खुश खबरी की तो जैसा कि आप देख सकते है अपनी स्क्रीन पर पे टियम गरहकों के लिए खुश खबरी शुरू होई के लिए आप पेटियम के एप में जाकर इस स्कीम को देख सकते हैं और इसका फायदा भी उठा सकते हैं दोस्तों बात करें चोथे खुश खबरी की तो जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर गरीब आरक्षण के बाद विश्विद्यालों में बढ़ेगी तीन होने की वज़े से बहुत सारे लोगों को एड्मिशन नहीं मिल पाता लेकिन आपको बता दें अब सीटों को बढ़ा दिया जाएगा इनकी कुलतादाद 3 लाग के करीब हो सकती है दोस्तों बात करें पांच में खुश खबरी की तो जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी स्क् अकाउंट भी दिये जाएंगे साथी में जो दूसरा अकाउंट पेश किया गया है वो खास बुजर्गों के लिए है आपको बता दें इन अकाउंट में मिनिममम बैलेंस 3,000 रुपे होना चाहिए लेकिन ये शहर के लिए है लेकिन जो गाउं के लोग होंगे वो लोग सिर हजार रुपे ही मिनिममम बैलेंस रखेंगे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और उजाना की ताज़ा खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें तो बैल का इकन भी जरू दमाएं थैंक्स वर वॉचिंग